हेलो फ्रेंड्स, jai maa tarot में आपका स्वागत है। jai maa tarot आपका अपना tarot. फ्रेंड्स, आज की रीडिंग का टॉपिक है कि सेवन डे में आपके partner का current feeling क्या है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊं, मैं जब भी रीडिंग करती हूँ आपको बीच-बीच में एडवाइस देती हूँ, मानना ना मानना वो आपके ऊपर है। ये general reading है, कलेक्टिव है और टाइमलेस है, और ही और शी दोनों के लिए है। मैं आपको अपना बच्चे या अपना फ्रेंड समझ के एडवाइस देती हूँ, लेकिन अगर आपको सही लगे तो माने, नहीं तो आप अपनी मर्जी के खुद मालिक हैं। चलिए शुरू करते हैं। Eight of Swords, the Hermit, the Manifest यानी कि the Magician, Three of Pentacles, Page of Wands, High Priestess, Five of Swords, bottom of deck, Queen of Swords. क्या हो गया कार्डों को आज? तो जी फ्रेंड्स, आपकी सेवन डे में आपके रिश्ते में क्या होने वाला है। फ्रेंड्स, पहले तो मैं आपके रिश्ते की करूँगी थोड़ी सी क्लैरिटी। आप में से कुछ पर्सन, कुछ लोगों के partner थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं। आप अपने आप को बंधा हुआ फील करते हो और खूब खूब अंदर से दिल से उदास हो। आपको कोई आशा की किरण नहीं दिखाई दे रही और कुछ लोग आप में से मैनिफेस्ट अपने partner को कर रहे हैं। ये देखिए, आपके partner जो है कुछ लोगों के स्पिरिचुअल भी हो रहे हैं।
चीज़ें छुपाई जा रही हैं रिश्तों में रिश्तों में क्लैरिटी नहीं मिल रही, दिल दुखी है, कुछ लोग थर्ड पार्टी सिचुएशन में है, आप लोगों का तब भी मन दुखी है, लेकिन कुछ लोगों के partner आपको, यानी कि आप लोगों के कुछ लोगों के partner जो है आप लोगों को पागल बना रहे हैं, यानी कि चीज़ें छुपा रहे हैं, उनका डबल माइंडेड और डबल फेस है, सामने कुछ पीठ अंदर से कुछ। तो मेरी रीडिंग का टॉपिक था कि सेवन डे में आपके रिश्ते में क्या होने वाला है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ, आपके partner जो है आपके लिए बहुत पैशनेट है, लेकिन चीज़ें छुपाना उनका नेचर में है। इस टाइम वह बहुत उदास है, दिल से दुखी है। आप भी सोचते हो कि मैंने रिश्ता जोड़ के और कुछ नहीं हासिल किया, सिर्फ अपना लाइफ को वेस्ट किया, यानी कि आप अपने रिश्ते में वो भी उधर से अपने आप को बंधा हुआ फील करते हैं, आप भी अपने आप को बंधा हुआ फील करते हैं। और जहाँ थर्ड पार्टी सिचुएशन है वहाँ बहुत सारी बातें छुपाई जाती है, लेकिन वो एक पास्ट था, ज़िंदगी निकल गई, लेकिन अब आपके partner को अपनी गलती का एहसास है। सब कुछ होते हुए भी वो अकेला अपने आप को फील करते हैं, बल्कि उनके पास अब सारे ऑप्शन हैं, लेकिन आप जैसी तसल्ली उनके पास नहीं है। वो कहते हैं ना, कभी बस सब कुछ होता है लेकिन फिर भी एक अकेलापन होता है। तो आपके partner की इस टाइम कंडीशन वो है, वो अंदर ही अंदर मन में आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। अब उनको रियलाइज़ है कि जिनसे उन्होंने ना मतलब आपके साथ आर्गुमेंट किए हैं, जो आपसे थोड़े दूर हुए हैं, तो वो गलत था, आप सही थे, वो गलत थे। उनको ये भी पता है कि आप एक नॉलेजेबल पर्सन हो, एक इंटेलिजेंट पर्सन हो, अगर आप लाइफ में आओगे तो लाइफ में बहुत कुछ सही होगा। गलतियाँ उन्होंने की है, इस टाइम उदास भी हैं, दुखी भी हैं और अपनी ज़िंदगी का सहारा ढूंढ रहे हैं, वो भी आपको, आपको लेकर वो आगे अपनी ज़िंदगी जीना चाहते हैं। फाइव ऑफ सोर्ड्स ये बताता है कि चीज़ें छुपाने की उनको आदत है। अपने आप को जब वो आपके साथ रिश्ते में थे तो अपने आप को बहुत तेज समझते थे, वो सोचते थे कि आप पागल हो, मैं आपको कैसे भी पागल बनाऊंगा, आप बोले हो वो, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि आप एक समझदार इंसान हो। आप उनको भाप लेते थे, लेकिन आप दिल से अच्छे थे, इसलिए चाहकर भी उनकी गलती आपने उनको कभी नहीं बताई। लेकिन सेवन डे के हिसाब से मैं बताऊंगी कि आप लोग जो भी रिश्तों में, रिश्तों को मैनिफेस्ट कर रहे हो, आपका रिश्ता आगे बढ़ेगा। आपका जो partner है आपकी तरफ दौड़ा चला आएगा, क्योंकि वो आपके लिए पैशनेट बोट है। और जहां थर्ड पार्टी की सिचुएशन है वहां लगेगा टाइम।
थर्ड पार्टी की सिचुएशन है, वहाँ लगेगा टाइम, क्योंकि वहाँ से निकलना थोड़ा मुश्किल है, वहाँ के वहाँ डिले हो सकता है। लेकिन आप लोग रिश्तों को मैनिफेस्ट कर रहे हो, आपके रिश्ते का जो मैनिफेस्ट होगा वो आपको ज़रूर रंग दिखाएगा, लेकिन मैनिफेस्ट आपका पूरा होगा और इन सात दिनों में आपके रिश्ते की बात थोड़ी-थोड़ी आगे बढ़नी शुरू हो जाएगी। जो नो कांटेक्ट में है उनको थोड़ा-थोड़ा सामने से पर्सन का कुछ ना कुछ मैसेज या फ़ोन किसी तरह का ऐसे लगेगा कि आपका, आपकी रिलेशनशिप या आपका रिलेशन वर्क करने लगा है। आप लोग जो मैनिफेस्ट कर रहे हो उनका सेवन डे में एक थोड़ा थोड़ा सा पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। ये मैं ये नहीं कह रही कि हंड्रेड परसेंट शुरू हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा। लेकिन कुछ लोगों के रिश्ते में ये देखिए, बॉटम ऑफ डेक था क्वीन ऑफ सोर्ड्स, जहाँ थर्ड पार्टी सिचुएशन है वहाँ जहाँ फैमिली का इंटरफेयर है वहाँ दिक्कतें आ सकती हैं। उसके लिए भी आपको मैनिफेस्ट ही करना होगा, क्योंकि यहाँ जूझना आपके पर्सन की बात नहीं है, क्योंकि आपका पर्सन जो है एक इमेच्योर पर्सनैलिटी का है। उसके बस का प्यार करना तो था, लेकिन आगे खींच के फैमिली वालों के साथ युद्ध करना उनके बस की नहीं है, फैमिली को लेके चलना उनके बस की नहीं है। ये देखिए द डेविल का कार्ड भी ये बता रहा है कि आपका पर्सन आगे तक जाना थोड़ा मुश्किल है। आप लोगों को मैनिफेस्ट करना होगा। ये देखिए आपके पर्सन की एनर्जी ऐसी है, चीज़ें उदास हो रही हैं आपकी, टाइम थोड़ा जिनके पास थर्ड पार्टी है उनका थोड़ा ख़राब चल रहा है, तो आपको मैनिफेस्ट करना होगा, क्योंकि आपका जो partner है ना वो थोड़ा सुस्त है। वो उसने लव तो कर लिया लेकिन आगे चलने की उसमें हिम्मत नहीं है। वो सोचता है अपने आप ही कोई खुदा नज़ारा करे और मुझे एफर्ट भी ना लगाने पड़े और आप उनके पास आ जाए, लेकिन दिल से उदास है। लेकिन जो ये आखिरी कार्ड है द सन का, ये सन का कार्ड बताता है कि आप लोगों का जो एंड पे रिजल्ट आएगा, भले ही सेवन डे में ना आए, बाद में आए, वो एक पॉजिटिव रिजल्ट आएगा और वो आपको मैरिज तक यानी कि हैप्पी फैमिली तक लेके जाएगा। एक सुंदर स्वस्थ फैमिली, हैप्पी फैमिली। लेकिन जिनका थर्ड पार्टी सिचुएशन है उनमें फैमिली वालों का इंटरफेयर भी है और आपका पर्सन जो है वो इमेच्योर हो सकता है, आपसे छोटा हो, उनके बस का रिश्तों को लेके चलना नहीं है। उन्होंने लव चाहे कर लिया। द डेविल का कार्ड बताता है कि नेगेटिव लोगों का इंटरफेयर बहुत है। आप लोगों को, आप दोनों एक दूसरे को छोड़ना नहीं चाहते, वो आपको छोड़ना नहीं चाहता, लेकिन वो आपके लिए एफर्ट भी लगाना उसके बस की नहीं बात है। वो अंदर से उदास है, सामने से शो नहीं होने देते, अंदर से उदास है। लेकिन द सन का कार्ड बता रहा है कि आपका सेवन डे में नहीं, लेकिन उसके बाद आपको हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव रिजल्ट देर से मिलेगा, लेकिन मिलेगा ज़रूर। लेकिन जो सेवन डे वाले और पर्सन मैंने बताए हैं आप लोगों के, वो अभी उदास हैं, हर्मिट पोजीशन में है, लेकिन आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हो तो ईश्वर आपकी मैनिफेस्ट ज़रूर कबूल करेगा और आपको कुछ थोड़े थोड़े पॉजिटिव रिजल्ट सेवन डे में मिलने शुरू हो जाएंगे। आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, आपको मैनिफेस्ट के रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। एक बात मैं आपको बताती हूँ, मैनिफेस्ट जब भी, भी दिल से करोगे, एक अच्छे तरीके से करोगे तो रिजल्ट देर हो सकती है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं होते। ये मैं आप बात को बताऊँ, जहाँ मन में आपके दुविधा आ जाती है वहाँ जो करी हुई मैनिफेस्ट भी थोड़ी बहुत गड़बड़ हो जाती है। इसलिए जब भी मैनिफेस्ट करें एक हैप्पी दिल से करें और ईश्वर के ऊपर भरोसा रख के करें, नहीं ये काम तो होना है, ईश्वर के होते किसी चीज़ की चिंता नहीं, तो आपकी मैनिफेस्ट ज़रूर कबूल। हाँ, उसके लिए ये है कि आप उनके लिए लॉयल और ट्रू लव हो आपका, मैनिपुलेशन आपके या उनके दिमाग में ना हो, आपके दिमाग में तो बिल्कुल भी नहीं। तो ये थी आज की रीडिंग कि सेवन डे में आप लोगों की रिश्ते का क्या होने वाला है। और मैंने ये भी बताया जो थर्ड पार्टी में है उनके थोड़े टाइम लग सकता है, क्योंकि लोगों का इंटरफेयर है, छोड़ना भी नहीं एक दूसरे को चाहते, और लेकिन एंड है जो अच्छा है, क्योंकि उनका पर्सन जो है एफर्ट लगाना उसके बस की बात नहीं है। आपको, आपको ही मैनिफेस्ट करना होगा, आपको ही दुआएं मांगनी होगी, तभी आपका डिले होगा, लेकिन काम सिरे चढ़ जाएगा। और फ्रेंड्स ये थी general reading, जितनी रेजोनेट हो आप रख लेना, और आप नहीं तो दूसरी रीडिंग देख सकते हो। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो कीजिए लाइक शेयर कमेंट, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ do subscribe. साथ में दबाइए बेल आइकन ताकि नेक्स्ट वीडियो यानी कि नेक्स्ट रीडिंग जब भी मैं डालूँ नोटिफिकेशन पहुंचे आपके फ़ोन तक। आज तक के लिए इतने ही, मिलेंगे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye, God bless you और जय माता दी।